यूपी के फिरोजाबाद इस्थित एक प्राथ्मिक स्वास्थ केंद्र में उस वक्त हणकम मजगया जब जिले की महिला SDM आउचक निरिछण करने पहुँच गई निरिछण के लिए SDM घूंगट में मरीज बनकर पहुची उन्होंने आम मरीजों की तरह लाइन में लगकर परचा बनवाया और डाक्टर को दिखाने के लिए कतार में लग गई सुरू में उन्हें कोई बैचान नहीं पाया लेकिन जब खुलासा हुआ कि घूंगट वाली महिला कोई और नहीं बलकि SDM है तो वहां मौझूद कर्मचारियों के पसीने छूट गए SDM को सास्त केंदर में कई खामिया मिली अधर नहीं पाया गया उसके अलावा उनके जब रिजिस्टर चेक किये गये तो ताप्र लोगी निसेंग थे खुलोगों की वहां पे इस अधर नहीं पाये गए थे इसके अलावा वहां पे दवाईया जो कुछ आधे लगभग आधा स्टॉप महां एक्स्पायर था जब हम पाउचे और जो विवस्थाए थी साफ सफाई की वह भी मेंटेन नहीं थे इंजेक्शन भी सही धन से बिठाल के प्रॉपर नहीं लगाए जा देने किसी भी प्रकार से एक चंद सेवा के भाव से कारिण ही हो रहा है